नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा icici bank का loan statement और loan repayment schedule download करने का सबसे आसान तरीका। यहाँ पर दोस्तों दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन है आपका, अगर icici bank में कोई सेविंग अकाउंट है तो आप नेट बैंकिंग से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है आपको आई मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, तो प्ले स्टोर पर जाकर के आपको टाइप करना है आई मोबाइल, ये आइकन आपको दिख जाएगा, इसी को इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन पर। ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जिनका icici bank में कोई सेविंग अकाउंट नहीं है, सिर्फ लोन icici bank में एक्टिव है। तो जैसे ही इसको ओपन करते हैं दोस्तों, यहाँ पर कुछ परमिशन मांगता है, जो भी परमिशन मांगता है वो परमिशन आपको अलाउ कर देनी है। जैसे यहाँ पर फ़ोन कॉल का ये परमिशन मांग रहा है, इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। ये थोड़ी देर रन होगा दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस तरीके से आएगा, इसको रन होने दीजिए। और जैसे ही ये पूरा होता है ये पेज आपको दिख जाएगा। यहाँ पर let's get started blue colour पट्टी पर जहाँ पे लिखा है वहीं पर क्लिक करना है। उसके बाद इंडियन रेसिडेंट अकाउंट, यहाँ पर आपको क्लिक करके कंटिन्यू कर लेना है। अब इसके बाद अगर आपके पास रेफरल कोड है तो referral, do you have a referral code, यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप कंटिन्यू कर लीजिए इसको। और उसके बाद आपको सिम कार्ड वही सेलेक्ट करना होता है जो आपके icici bank में रजिस्टर है। तो मेरा सिम वन सेलेक्ट है, मैं इसको सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर लेता हूँ। उसके बाद ये थोड़ा सा रन होगा, यहाँ पर आपके फ़ोन पर मैसेज आने स्टार्ट होंगे और वो, आ, मैसेज में से ओटीपी ये सब ऑटोमेटिक रीड कर लेता है। अब इसके बाद आपको चार डिजिट का, आ, पिन सेट करना होता है। कोई भी चार डिजिट का पिन आप अपनी चॉइस का यहाँ पर सेट कर सकते हैं और उसके बाद इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप enter four digit login pin, जो अभी आपने पिन बनाया है उस वो पिन यहाँ पर टाइप कर लीजिए। अब इसके बाद दोस्तों आप चाहे इसमें फिंगरप्रिंट प्रिंट का लॉक लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्किप कर दीजिए इसको। मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। और उसके बाद ये जो कंटिन्यू दिख रहा है इसको कंटिन्यू कंटिन्यू करते जाइए। अब ये प्रोसेस पूरा हो चुका है, ये पॉपअप कट कर दीजिए। कट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों समरी वाला मैंने यहाँ पर अभी हाइड किया हुआ है। समरी वाले में लोन डिटेल डिटेल दिखती है और ये मोर ऑप्शन, ये तीसरा वाला जो ऑप्शन है, मोर ऑप्शन पर अगर आप क्लिक करते हैं यहाँ से EMI schedule, loan statement account, जो भी चाहिए वहाँ पर क्लिक करिए, स्टेटमेंट अकाउंट भी आ जाएगी, लोन शेड्यूल भी आ जाएगा। और अगर आपको कस्टमर केयर नंबर चाहिए तो कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करिए, कस्टमर केयर नंबर भी मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दूं, मैंने सभी मेजर बैंक के loan statement पर वीडियो अपलोड किए हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर किसी प्रकार की कोई अपडेट आती है, कोई नया ऑप्शन आता है तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। और अगर कोई लोन लेना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ दोस्तों। जय हिंद, धन्यवाद।